Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 1 के क्वेश्चंस को। और फर्स्ट क्वेश्चन कहता है draw a line segment X Y equal to 8 centimetre. 8 centimetre हमको यहाँ पे एक लाइन सेगमेंट लेना है और उसका नेम क्या रखना है, एक्स वाई रखना है। Using compasses and ruler construct its perpendicular bisector. अभी हम लोग क्या करेंगे ना, कंपास का यूज करेंगे और रूलर का यूज करेंगे और ये जो लाइन हमारा एक्स वाई होगा इसको हम टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हम लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग को बताया गया है ए बी यहाँ पे लाइन सेगमेंट लिया गया है और यहाँ पे ये जो जो हमारा है एक्स वाई ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है किसका, ए बी का। तो अभी हम सेम यहाँ पे करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लेंगे, हमारे पास स्केल है और यहाँ से ज़ीरो से हम लोग को लेना है और एट तक जाना है, यानी कि एट सेंटीमीटर का हम लोग यहाँ पे लाइन सेगमेंट बना रहे हैं। और इसका नाम क्या देना है, तो एक्स वाई, हमने यहाँ पे एक्स और वाई इसका नाम दे दिया है, आप देख लीजिए, ठीक है। अभी हमारे पास ये लाइन सेगमेंट आ चुका है, हमने बना लिया है एट सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट एक्स वाई। अब हम क्या करेंगे ना, हम लेंगे यहाँ पे कंपास और इसके हेल्प से हम यहाँ पे इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो इसके लिए हमको करना क्या पड़ेगा, ये जो हमारा लाइन सेगमेंट है हम अप्रोक्स यहाँ पे लेंगे, हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे, ओके, मोर देन हाफ, इतना लेंथ का हम लोग को लेना है। और दोनों तरफ हमको कट करना है, एक बार इधर कट लगाए और इधर से भी हमको कट यहाँ पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हम यहाँ पे दोनों तरफ से कट लगा दिए, देख लीजिए। फिर हमको क्या करना पड़ेगा, नीचे तरफ भी हमको कट यहाँ पे लगाना है। यहाँ से देखिए हम इधर कट लगा रहे हैं इस तरह से, ओके, और फिर यहाँ से हमको कट लगाना पड़ेगा। आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि एक बार जो आप ले लेंगे ये आपका बार बार चेंज नहीं हो, जो लेंथ आपने फर्स्ट टाइम सेलेक्ट किया है वही लेंथ आपका हो, वो बार बार चेंज ना हो। अब इसको हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, जो टू पॉइंट्स हमारे पास आ गए हैं ये दोनों पॉइंट्स को हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, मैच कर देंगे, तो हमको यहाँ पे एक लाइन मिल जाएगा, ओके। और ये जो हमारा लाइन मिलेगा ये हमारा क्या कहलाएगा, ये हमारा कहलाएगा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो आइए यहाँ से हम इस तरह से इसको ड्रॉ कर लिए। अब इसको आप डॉटेड लाइन से भी ड्रॉ कर सकते हैं और आप चाहें तो यहाँ पे थिक लाइन से भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। इसका नाम कुछ हम दे देते हैं, मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे दे दिया P और यहाँ पे दे दिया Q, और ये जिस पॉइंट पे कट कर रहा है इस पॉइंट को हम यहाँ पे कुछ नाम दे दें, जैसे मान लीजिए O नाम दे दिए। तो ये जो हमारा यहाँ पे बन गया पी क्यू, ये हमारा क्या हो गया, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया, किसका, एक्स वाई का। तो बस बिल्कुल सिंपल है, इतना ही हम लोग को करना है, ओके।
नेक्स्ट हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड, और कहा गया है draw a line segment P Q equal to seven centimetre. पहले तुम लोग को यहाँ पे एक लाइन सेगमेंट बनाना है पी क्यू और उसका लेंथ कितना होगा seven centimetre. Using ruler and compasses obtained a line segment of length half of P Q, measure each part. तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पे पी क्यू ड्रॉ कर लेते हैं सेवन सेंटीमीटर लेंथ का। तो हम लोग ले लेंगे स्केल, और जब भी हम लोग लाइन ड्रॉ करते हैं तो ये ध्यान रखना है कि हम लोग को जीरो से रीडिंग लेना है। ओके, ये हमारा यहाँ से रीडिंग स्टार्ट होगा, ये जीरो से, और कहाँ तक जाना है हम लोग को, सेवन तक जाना है। तो हमने ये रीडिंग ले लिया जीरो टू सेवन, आप देख सकते हैं। अब हमको क्या करना है, यह भी इसका नाम देना है, पी क्यू हमारा नाम होगा, चूँकि यहाँ पे क्वेश्चन में कह दिया है draw line segment P Q equal to seven centimetre. हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं कितना, सेवन सेंटीमीटर। ओके, अब यहाँ पे हम इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने वाले हैं, एक लाइन ड्रॉ करेंगे जिसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करें। तो इसके लिए हम यहाँ पे लेंगे कंपास, ये देख लीजिए। ओके, और अभी ना हम यहाँ पे हाफ से ज़्यादा लेंगे, ये देखिए हमको लग रहा है अप्रोक्स कि हाफ से ये ज़्यादा है, ठीक है, मोर देन हाफ लेना है, ठीक है। चलिए ले लिए। अभी हमको कट करना है, तो यहाँ पे मैंने कट लगा दिया, और एक कट हमको इधर भी लगाना पड़ेगा, इधर भी मैंने यहाँ पे कट लगा देता हूँ। अभी हमको चेंज नहीं करना है, एक बार जो हम लेंथ ले लिए वही लेंथ हमारा रहेगा, ये हम लोग को ध्यान रखना है। फिर हम लोग क्यू से, क्यू पॉइंट से भी कट कर लिए, तो दोनों तरफ से हमने कट यहाँ पे मार्क कर लिया। अब हमारे पास टू पॉइंट्स यहाँ पे आ चुके हैं, एक पॉइंट हमारा ए और एक हमारा ए आ गया। इसको हम क्या करते हैं, मैच कर लेते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे लाइन सेगमेंट बनेगा, जो हमारा लाइन यहाँ पे आएगा, वो लाइन हमारा क्या होगा ना, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा किसका, पी क्यू का, ठीक है, पी क्यू का हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, कहता है using ruler and compasses obtain a line segment of length half of P Q. Half of P Q कहने का मतलब क्या हुआ ना कि ये जो हमारा पी क्यू है उसको टू पार्ट्स में डिवाइड करना है, इक्वल पार्ट्स में। तो ये हमारा जो लाइन सेगमेंट यहाँ पे आया है, इसका नाम कुछ हम दे दें, जैसे मान लीजिए कि ए और बी यहाँ पे दे दिए, तो ये हमारा जो ए बी यहाँ पे बन रहा है, ये पी क्यू को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, यानी कि यहाँ पे कुछ नाम दे दें अच्छे से हमारा हो जाएगा। मान लीजिए कि हम यहाँ पे रख लेते हैं एम रख लेते हैं, कुछ भी आप नाम रख सकते हैं। तो ये हमारा पी एम और ये क्यू एम, ठीक है, ये दो दोनों हमारा हो गया ना इक्वल हो गया। अब इसके लेंथ को मेजर करना है, कहता है मेजर ईच पार्ट। तो हम कैसे मेजर करेंगे, यहाँ पे जीरो से हमको लेना है रीडिंग, ये देखिए जीरो से, हम यहाँ पे जीरो से देख रहे हैं तो कितना पे यहाँ पे आ रहा है, ये थ्री पॉइंट फाइव के आसपास हमारा आ रहा है, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव ही है एग्जैक्ट, ठीक है। तो हमारा पी एम और ये, ये जो हमारा पी एम है और ये क्यू एम कितना हो गया, थ्री पॉइंट फाइव हो गया।
तो आइए हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, ये जो हमारा है पी एम, ठीक है, ये हमारा क्या होगा, हाफ ऑफ पी क्यू होगा। जो हमारा पी क्यू है उसका हाफ होगा पी एम। ओके, ये तो हमने कर लिया और यहाँ पे हमने लेंथ को ही मेजर कर लिया है, तो हम यहाँ पे फिर से लिख लेते हैं एंड ये जो हमारा पी एम है ये किसके इक्वल है, हमारा क्यू एम के इक्वल है, और ये कितना हमारा आ रहा है तो 3.5 सेंटीमीटर के इक्वल आ रहा है। बस इतना हम लोग को यहाँ पे करके छोड़ देना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड हम लोग देखेंगे। यहाँ पे कहता है draw a circle of radius 6 centimetre. तो 6 सेंटीमीटर रेडियस का हमको यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करना है। Draw its diameter and name it A B. इसका एक डायमीटर ड्रॉ करेंगे और उसका नाम क्या रखेंगे हम लोग यहाँ पे ए बी रखेंगे। Using compasses and ruler construct the perpendicular bisector of A B. जो हमारा ए बी यहाँ पे डायमीटर होगा उसका हम क्या यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है does it pass through the centre of the circle. क्या ये जो हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है वो हमारा सेंटर से पास होता है? तो आइए इसको हम यहाँ पे कंप्लीट कर लें। तो इसके लिए हम लोग को फिर से यहाँ पे लेना पड़ेगा, आ, स्केल, और स्केल पे यहाँ पे जीरो पे हम लोग पॉइंट रखेंगे, ठीक है, ये हमारा, और 6 हम यहाँ पे मेजर कर लेंगे 6 तक। ओके, 6 तक मेजर कर लिए। अब 6 तक मेजर करने के बाद हम यहाँ पे कहीं भी पेपर में बीच पे, यहाँ पे बीच में, ठीक है, रख लिए, और हम क्या कर लेते हैं ना, इसको यहाँ पे सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं कुछ इस तरह से। ओके, आप बैलेंस अच्छे से करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा हमको लगता है ज़्यादा इधर जा रहा है, कोई बात नहीं, जाने दीजिए, हम लोग इसको कवर कर लेंगे। ओके, तो मैं यहाँ पे रख लेता हूँ, ये कुछ ज़्यादा उधर गैप हो गया, चलिए जाने दीजिए, हो गया। इसको हम कंप्लीट कर लिए यहाँ पे। इस तरह से हमारा ये सर्कल यहाँ पे रेडी हो जाता है। सर्कल तो हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब हमको यहाँ पे क्या करना है ना, इसका एक, आ, डायमीटर लेना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जीरो, आ, ओ मार्क कर लेते हैं इसका सेंटर। सेंटर को हमने यहाँ पे ओ मार्क कर लिया, ये पॉइंट हमारा सेंटर है। अभी ना कहा गया है कि एक डायमीटर ड्रॉ कीजिए, और डायमीटर हमारा क्या होता है, तो सेंटर से पास करता हुआ जो बिगेस्ट कोड होता है, है ना, सेंटर से पास करता हुआ वही हमारा डायमीटर होता है। तो हम यहाँ पे सेंटर से पास करता हुआ एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, यानी कि कोड है ये, ये हमारा बिगेस्ट कोड है सर्कल का, ध्यान रखेंगे। इसका नाम हम लोग यहाँ पे क्या रखेंगे, ए बी रखेंगे, क्योंकि ए बी यहाँ पे नाम रखने के लिए बोला गया है। अब ये भी तो हमने यहाँ पे कर लिया है। अभी हमको इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना पड़ेगा। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, तो फिर से हम यहाँ पे कंपास लेंगे और हाफ से ज़्यादा, ये देखिए ये 6 है, थोड़ा इससे ज़्यादा लेंगे, यहाँ तक ले लिए। ओके, मोर देन हाफ लेना है, इधर से कट मार्क करना है, एक तो कट कर लिए, इधर भी हमको यहाँ पे कट करना है, और फिर इसी को हम यहाँ पे रखेंगे बी पे, और बी से हम कट मारेंगे। ये देखिए हमारा कट लग चुका है। ओके, अभी ये दोनों पॉइंट हमको यहाँ पे मिल रहे हैं ना, दोनों पॉइंट को हम क्या करेंगे, मिला देंगे। तो मिला देने से हमारा एक यहाँ पे लाइन सेगमेंट बन जाएगा, जो कि हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा किसका, तो जो हमारा डायमीटर है ए बी उसका। तो यहाँ पे पहले मार्क कर लीजिए ये पॉइंट हमारा। अब इससे पास होता हुआ एक लाइन यहाँ पे हम ड्रॉ कर लेते हैं। क्या ये हमारा सेंटर से पास हो रहा है? देखिए यस, ये हमारा सेंटर से पास हो रहा है। ये जो लाइन है ये हमारा बिल्कुल सेंटर से ही पास हो रहा है। इधर हम यहाँ पे एरो मार्क दे दें और इधर भी नीचे तरफ भी हम यहाँ पे एरो मार्क कर लेते हैं। ठीक है, इसका नाम कुछ हम दे सकते हैं। ये हमारा मान लीजिए कि यहाँ पे हम P लिख दे दें, ठीक है, P लिख दिए और नीचे तरफ हम यहाँ पे Q लिख दिए, तो ये PQ हमारा हो गया। ओके, या फिर हम नाम यहाँ पे भी लिख सकते हैं, ये P को यहाँ से हटा के, है ना, हम यहाँ पे लिख सकते हैं। चलिए ये पॉइंट को हम P मान लें और इधर ये पॉइंट को हम Q मान लें। ठीक है, तो इसको यहाँ से हम हटा दें, इसको हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, हटा देते हैं। ओके, चलिए वहाँ पे रख दिए। ठीक है, और इसको भी यहाँ से मैं हटा देता हूँ, ये भी थोड़ा यहाँ पे नहीं दिख रहा है, इसको हटा लिए। ठीक है, तो हमारा पी क्यू हो गया और पी क्यू क्या हो गया हमारा, तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया ए बी का, ए बी जो हमारा यहाँ पे डायमीटर था उसका। और कहा गया है does it pass through the centre of the circle, yes, ये हमारा सेंटर से पास करता है, तो हम नीचे यहाँ पे नोट कर लेंगे yes it passes through the centre. तो हम लोग लास्ट में यहाँ पे नोट कर देंगे P Q is the perpendicular bisector of A B and, and passes through the centre of the circle. यहाँ पे हम लोग इट भी जोड़ सकते हैं, है ना, and it passes through the centre of the circle, और ये हमारा कंप्लीट हो जाता है आंसर। तो worksheet 3 के, worksheet 1 के तीनों क्वेश्चंस को हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया।